Hello everyone, my name is Abhishek and I welcome you all to our छोटा सा ब्यूटीफुल सा चैनल इनसाइट्स ऑन Physics. मैं आपका सबका फिर से इस छोटे से चैनल में स्वागत करता हूं। आज के वीडियो में यह है हमारा video number 2 of Scalars and Vectors and chapter number 3 of Physics का हमारा सीरीज। और आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं how to add the vector quantities. पिछले वीडियो में हमने देखा था कि जो हमारे Physical Quantities होते हैं ये दो किस्सों में हम कैटेगराइज कर सकते हैं, एक Scalars होते हैं, एक Vectors होते हैं। Scalars वो होते हैं जिनको सिर्फ magnitude से डिफाइन किया जाता है और उनको अलजेब्रिक मेथड से ही हम ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। लेकिन जो Vectors होते हैं बेटा, ऐसे Physical Quantities जिनको magnitude और डायरेक्शन भी कंसिडर करना पड़ता है, the Physical Quantities which are completely described by magnitude as well as directions, वो हमने कैटेगराइज किया था in the form of vectors. और Vectors को ऐड करने के लिए अलजेब्रिक लॉज हम इस्तेमाल नहीं कर सकते, हम कुछ स्पेशल लॉज चाहिए and that laws are nothing but laws of vector addition. और ऐसे तीन लॉज ऑफ Vector Addition हैं, ट्रायंगल लॉ, पैरेललोग्राम लॉ और पॉलीगॉन लॉ। अब चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं हमारे आज के वीडियो की from triangle law of vector addition. तो हेडिंग दे दिया हमने यहाँ पे triangle law of vector addition. अब देखिए बेटा कि जैसे Vectors, वेक्टर मतलब क्या कि जैसे एक यहाँ पे मैं एरो हेड बना देता हूँ, सो ये हो गया कोई मेरा वेक्टर ए बार, ये हो गया मेरा वेक्टर ए बार जिसका magnitude है this length of the line and the arrow head is nothing but the direction. और दूसरा वेक्टर हम कोई ले लेते हैं ये वाला बी बार, ये वेक्टर हो जाएगा हमारा कोई दूसरा वेक्टर बी बार, ठीक है। अब आपको अगर कोई पूछे कि what is the angle between the vectors, अब मुझे इन दो Vectors को ऐड करना है, मतलब कैसे, जैसे देखिए फॉर एग्जाम्पल मैं बोलूँ आपको कि एक यहाँ पे कुछ मेरी एक ऑब्जेक्ट था, इस ऑब्जेक्ट के ऊपर हमने इधर फोर्स लगाया, मान लेते हैं 10 न्यूटन, ऐसा फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं ये समझने के लिए। और एक बंदे ने तभी साइमल्टेनियसली दूसरा फोर्स लगाया इधर 10 न्यूटन। अब देखो ये बुक के ऊपर या फिर ये ऑब्जेक्ट के ऊपर दो साइमल्टेनियसली एक साथ दो फोर्स लग रहे हैं 10 और 10 न्यूटन इस दिशा में, तो क्या लगता है थोड़ा सोच के देखो ये बुक कहाँ जाएंगी। This book will move somewhat इन दोनों के कहीं तो भी बीच में। अब वो कितने एंगल पे जाएंगी, कितने magnitude से जाएंगी, ये हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन फिलहाल नहीं है। हम ये सोच रहे हैं कि अगर ये दोनों फोर्सेस साइमल्टेनियसली लगते तो बुक कहाँ जाती सर, बुक कहीं तो भी इन दोनों के बीच में कहीं तो भी ऐसी जाती। अब अगर मुझे ये, ये मतलब क्या बेटा कि ये दो फोर्स का रिजल्टेंट ये है, मतलब ये दो फोर्स लगने की वजह से जो रिजल्टेंट इफेक्ट हमको मिला ये कुछ इस दिशा में मिला। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? अब यही हम वेरीफाई करने वाला है with the help of triangle law of vector addition. इसलिए इसको कहा गया है बेटा कौन सा law, triangle law of vector addition, vector addition का ट्रायंगल लॉ। अब देखिए कैसे जो दो Vectors साइमल्टेनियसली कोई ऑब्जेक्ट पे लग रहे हैं उनको आप ऐसा, ऐसा लिखिए, बनाइए कि एक का हेड के बाद दूसरे का टेल आ जाए। जैसे देखो पहला एक वेक्टर लग रहा था, जैसे मान लेते हैं यही चीज़ अगर मुझे देना होता तो मैं कुछ इस तरह से देता कि एक फोर्स लग रहा है भाई ये वाला ए बार किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर, और दूसरा फोर्स लग रहा है भाई ये वाला, है ना। अब इसका magnitude कितना है, ए का ए होगा, बी का magnitude क्या होगा, mod of B, that is B. अब देखिए ये दोनों फोर्सेस लग रहे हैं तो बुक कहीं तो भी बीच में इधर जाएंगी। अब यही हमको किससे प्रूफ करवाना है, ट्रायंगल लॉ से। तो देखिए ये एंगल बिटवीन द vectors क्या हो जाएगा यहाँ पे, थीटा। क्या मैं ये कह सकता हूँ कि theta is the angle between the vectors? क्यों मैंने ऐसा कहा, क्योंकि देखो पिछले इसमें हमने पढ़ा था what is angle between the vectors, the angle ताल से ताल मिला, दो vectors का टेल से टेल मिला, तो जो एंगल बन रहा है that is nothing but our angle between the vectors. अब यही यही बी बार को हमको लिखना कैसे, जैसे ये दो फोर्सेस एक्ट कर रहे थे कोई एक ऑब्जेक्ट पे, कोई एक ऑब्जेक्ट पे, लेकिन इसको लिखने का या फिर ड्रॉ करने का तरीका देखो। पहले हम ले लेते कि ए फोर्स लग रहा है भाई, तो ए फोर्स मैंने बना दिया, बना दिया ए फोर्स। अभी देखो ये बी फोर्स कैसा बनाना है हमको कि जब पहले का पहले का ये हो जाएगा हेड, दूसरे का हो जाएगा ये टेल, तो पहले के हेड से दूसरे वेक्टर का टेल लगाओ। तो सर टेल लगाना है, कैसे लगाएंगे सर, तो वेक्टर को तो स्लाइड करना पड़ेगा। बिल्कुल सर वेक्टर चेंज नहीं हो जाएगा? नहीं बेटा, ये भी हम कल पढ़ चुके कि अगर हमने वेक्टर को पैरेलली कैसा भी स्लाइड किया तो ना तो उसका दिशा चेंज हो रहा है, ना तो उसका दिशा चेंज हो रहा है, ना तो उसका magnitude चेंज कर रहा है। वेक्टर चेंज कब होगा, जब हम उसको इस पॉइंट के अक्रॉस रोटेट करेंगे, magnitude वही रहेगा लेकिन डायरेक्शन चेंज हो जाएगा। तो अभी हम क्या करेंगे, इस वेक्टर को स्लाइड करके ए के सामने रख देंगे, तो रख दिया मैंने यहाँ पे। अभी देखिए ये जो है वेक्टर ए बार, ये भी एक प्रकार का फोर्स, अभी जरूरी नहीं कि हमेशा फोर्स ही रहे, मैं हमेशा फोर्स फोर्स बोल रहा हूँ ना, पिछले भी मैंने फोर्स ही बोला था, तो ये वेक्टर है, तो अभी फोर्स समझने के लिए आसान हो जाता है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि vector force F A bar भी एक फोर्स वेक्टर है और बी बार भी एक फोर्स वेक्टर है। तो इन दोनों का जो रिजल्टेंट होगा, है ना, ये दोनों फोर्सेस एक साथ ऑब्जेक्ट पे लगने की वजह से जो रिजल्टेंट होगा वो हमको मिलेगा थर्ड साइड ऑफ ट्रायंगल से। किससे मिलेगा बेटा, ट्रायंगल को कितने साइड होते हैं, थर्ड साइड। तो थर्ड साइड कैसे बना देंगे सर, देखो ये हो जाएगा हमारा थर्ड साइड, इसको हम बोल देंगे सर रिजल्टेंट आर बार। क्या बोल देंगे सर, आर बार। अब आर बार जो है ये ए बार फर्स्ट वेक्टर और दूसरे वेक्टर बी बार का एडिशन है, Vector Addition है, अलजेब्रिक एडिशन है। कैसा एडिशन है, Vector addition. तो जो magnitude ए का है वो दर्शा रहा है कि फोर्स ए का magnitude क्या है, लेंथ ऑफ लाइन बी क्या बता रहा है कि बी का magnitude कितना है। तो आर का जो magnitude रहेगा वो बताएगा कि रिजल्ट का magnitude क्या रहेगा, और आर का जो डायरेक्शन रहेगा वो बताएगा कि रिजल्टेंट का डायरेक्शन क्या रहेगा। आपने और एक चीज अगर यहाँ पे गौर से नोटिस किया होगा तो देखो मैंने एरो हेड इधर भी बना सकता था, मैं इधर भी बना सकता था, लेकिन मैंने एरो हेड कहाँ बनाया, देखो ये ये लाइन बना दो आप पहले, तो जहां पे टेल है वहां पे बना दो टेल, तो ये हो गया वेक्टर का टेल, और जहां पे क्या है बेटा हेड है वहां पे बना दो हेड।
तो इफ अगर अब इसी को, ये तो हमने एकदम जनरल चर्चा कर लिया, कैसे चर्चा कर लिया, general. What is angle between A and B, क्या ये एंगल है बिटवीन ए एंड बी बेटा? नहीं। क्या ये एंगल है बिटवीन ए एंड बी? नहीं सर, क्योंकि ये हेड और टेल के बीच का एंगल है। एंगल क्या है सर? थीटा। तो वो कैसे करेंगे हम, देखो this is the angle theta between A and B, है ना। देखो ए को स्लाइड करो, स्लाइड करने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो देखो ए और बी के बीच का एंगल क्या हो जाएगा बेटा? थीटा। अब इसी का अपन ट्रायंगल लॉ का स्टेटमेंट यहाँ पे लिखते हैं। ये तो अपन ने पढ़ लिया जनरल जनरल में, है ना, एकदम साइंटिफिक स्टेटमेंट वगैरह अपन ने यहाँ पे ऐड किया नहीं, ऐड किया नहीं। तो अभी अपन यहाँ पे लिखेंगे साइंटिफिक स्टेटमेंट। क्या लिखेंगे कि if, if, if two vectors, दो vectors, ट्रायंगल लॉ दो वेक्टर के एडिशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। If two vectors are represented, are represented in magnitude, magnitude में भी और डायरेक्शन में भी, in magnitude and direction by the two, by the two adjacent side, adjacent sides of a triangle, of a triangle, then their resultant, उनका रिजल्टेंट, किन दोनों का, उन दोनों vectors का रिजल्टेंट इज रिप्रेजेंटेड। कैसे रिप्रेजेंट होता है बेटा? इज रिप्रेजेंटेड, कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? रिप्रेजेंटेड इन magnitude भी, magnitude से भी रिप्रेजेंट करेंगे, जो उसका लेंथ रहेगा वो magnitude बताएगा। In magnitude and is represented in magnitude and direction by the third side, क्योंकि दो साइड ट्रायंगल को तीन साइड होते हैं, तो दो साइड ने क्या बता दिया, दो vectors is represent by the third side. आप साथ साथ लिख भी सकते हो of the triangle taken in opposite order. Sir ये नहीं समझा, टेकन इन अपोजिट ऑर्डर। तो अपोजिट ऑर्डर मतलब क्या, देखो कि जैसे ऑर्डर क्या चल रही थी, हेड सॉरी टेल हेड, इसका टेल हेड, तो ये थर्ड वेक्टर का ये होना चाहिए था टेल, ये होना चाहिए था हेड, लेकिन ऑर्डर अभी हमने क्या कर दिया, चेंज कर दिया, है ना। तो अगर दो vectors एक ऑब्जेक्ट पे, यहाँ पे एक शब्द और मिस हो गया साइमल्टेनियसली, कि if two vectors are if two vectors are represented in magnetic direction by the two, या फिर वो भी चल जाएगा, by two adjacent sides of a triangle, then the resultant, इन दोनों का resultant is represented by the third side of the triangle in magnitude और direction. तो magnitude क्या रहेगा, जो इसका magnitude रहेगा, direction क्या रहेगा, जो इसका direction रहेगा, in magnitude and direction by the third side of the triangle taken in, taken in नहीं, opposite order, taken in opposite order. अब चलिए Magnitude कैसे निकाले सर? ये तो अभी समझ गया सर कि जो थर्ड साइड होता है वो रिजल्टेंट बताता है, दिशा जो रिजल्टेंट की रहेगी वो ये रहेगी, और जो magnitude रहेगा, जैसे मान लो सर ये 10 है, ये 10 है, तो 10 10 का एंगल बनाने के बाद जो यहाँ पे बनेगा, अगर ये 20 होगा तो ये 20 न्यूटन हो जाएगा सर। ये भी समझ गया कि magnitude में और रिजल्टेंट में दोनों वो लाइन बता रहा है, लेकिन magnitude निकालना कैसे सर? Magnitude निकालना उसका कोई फॉर्मूला होगा ना? बिल्कुल। तो चलिए इसका निकालते हैं फॉर्मूला। तो बेटा triangle law of vector addition निकालने के, इसके ये जो रिजल्ट निकालने के दो तरीके होते हैं। एक होता है एनालिटिकल मेथड, एनालिटिकल मेथड होता है एक, और एक होता है ग्राफिकल मेथड। तो ग्राफिकल मेथड तो हमको है नहीं, लेकिन मैं आपको इंटरेस्ट, जिनको इंटरेस्ट है उनको लास्ट में ग्राफिकल मेथड जरूर बताऊंगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, ठीक है। तो अपन ये फिलहाल जो मेथड पढ़ रही है analytical method to find the resultant of the two vectors. अब चलो थोड़ा यहाँ पे हमको कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा सर कंस्ट्रक्शन? कुछ नहीं बेटा, इसको थोड़ा इनलार्ज कर दो यहाँ तक, और यहाँ से एक परपेंडिकुलर निकाल लो उसके ऊपर, और इसको नाम दे दो। अभी कुछ तो नाम देना पड़ेगा, तो इसको नाम देंगे ओ, है ना, इसको नाम दे देंगे पी, इसको नाम दे देंगे क्यू, इसको ना आर तो नहीं नाम दे सकते, इसको नाम दे देंगे एस नाम देते थे। क्या नाम देते थे बेटा? एस। अब हमको क्या करना है कि ए को एक्सटेंड करना है और यहां से एक परपेंडिकुलर निकालना है इसके ऊपर, खत्म हो गया। अब ध्यान दो, ये जो वेक्टर है ये वेक्टर ए है, तो इसका जो magnitude रहेगा ये क्या रहेगा बेटा? ए, है ना। हम ए वेक्टर का magnitude कैसे लिखते हैं? ए का magnitude एक तो ऐसे लिखा जाएगा ए का magnitude, और सिर्फ ए लिखा जाएगा। बी का magnitude कैसे लिखा जाएगा? बी एक तो ऐसा और सिर्फ ऐसे लिखा जाएगा। आर का magnitude कैसे लिखा जाएगा बेटा? ऐसा और सिर्फ आर लिखा जाएगा, क्योंकि बार तो वेक्टर हो जाता है ना। अब देखिए ये जो लेंथ है OP, length OP, length OP कितना है? ए है, ठीक है, magnitude ऑफ ए। अब देखो पीएस कितना है बेटा? पीएस, लेंथ पीएस कितना है? लेंथ पीएस है बी। अब अगर आप गौर से यहाँ पे देखिए ये वाला ट्रायंगल कौन सा, ध्यान दो, triangle P S Q, it is 90 degree at angle Q, angle Q कितना है? 90 डिग्री। तो क्या यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम लग सकते हैं बेटा? बिल्कुल सर। ये हो जाएगा हमारा पी एस जो है, ये हो जाएगा सर हमारा हाइपोटेनियस, है ना। इसका magnitude कितना है सर? ये तो वेक्टर बी था, तो इसका magnitude हो जाएगा सर बी। थीटा है सर हमारा एंगल, तो ये जो एस क्यू है ये हो जाएगा अपोजिट साइड, और पी क्यू ये हो जाएगा हमारा एडजेसेंट साइड। अब चलिए एस क्यू और पी क्यू की वैल्यू हमको यहाँ पे निकालना है, कैसे निकालेंगे? देखो ध्यान दो, क्या दो, ध्यान दो। साइन थीटा क्या लिखेंगे सर हम? Sine theta, what is sine theta? Opposite, that is S Q upon hypotenuse, that is P S. तो क्या मैं ऐसा लिख सकता हूँ बेटा, एस क्यू, एस क्यू ये हो जाएगा मेरा पी एस साइन थीटा, लेकिन S Q is P S sine theta मतलब S Q S P S क्या है बेटा मेरा, पी एस देखो पी एस, पी एस तो मेरा क्या है बी, तो एस क्यू को लिख सकता हूँ मैं बी साइन थीटा। अच्छा सर ऐसा बोल रहे थे आप, हाँ तो बेटा ऐसे तो बोल रहा था मैं। और लिखेंगे cos theta sir, cos theta देखो हमको पता है क्या है हाइपोटेनियस, तो साइन थीटा से अपोजिट साइड मिल जाएगा हमको, opposite upon hypotenuse. Cos theta से हमको एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस से एडजेसेंट मिल जाएगा, तो कॉस थीटा हो जाएगा हमारा adjacent that is P Q upon hypotenuse that is P S. तो पी क्यू क्या हो जाएगा बेटा, पी क्यू ये हो जाएगा P S cos of theta. तो P Q is equal to क्या हो जाएगा, पी एस मतलब बी कॉस ऑफ थीटा। हो गया सर, मिल गया एस क्यू मिल गया। तो एस क्यू क्या मिल गया sir, B cos, B sine theta B cos theta. तो यहाँ पे मैं लिख भी देता हूँ, है ना, यहाँ पे मैं लिख भी देता हूँ कि ये हो जाएगा मेरा बी साइन थीटा और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ वापस से ये हो जाएगा मेरा बी कॉस थीटा। लिख दिया बच्चा, यस सर। अब देखो गौर करो, हमें निकालना क्या है, ओ एस, जो हमारा रिजल्टेंट है ओ एस। तो क्या मैं लिख सकता हूँ, O S is O Q square, O S square is O Q square plus Q S square. तो यहाँ पे लिखेंगे O S square, O S square is O Q square plus S Q square. कैसे, यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम, यूजिंग यहाँ पे लिख देते हैं using Pytha, P Y T H A G O R S, using Pythagoras theorem. जिनको स्लो हो रहा है कृपया 1.25 पे लेके जाए, जिनको फास्ट हो रहा है 0.75 पे लेके जाए, ठीक है। यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम हम लिख सकते हैं कि hypotenuse square is one side square plus other side square. अब चलो ओ एस क्या है बेटा हमारा, ओ एस तो हमारा आर है सर, तो लिख देंगे यहाँ पे R square is what is O Q. अच्छा सर ओ क्यू तो, ओ क्यू तो O P plus P Q से बना है, तो यहाँ पे लिखेंगे sir O P plus P Q का स्क्वायर प्लस लिखेंगे सर यहाँ पे एस क्यू का स्क्वायर। वापस लिख देंगे sir R square is what is OP sir, OP, OP तो ए है सर, पी क्यू क्या है सर, पी क्यू देखो P Q B cos theta है सर, पी क्यू क्या है सर बी कॉस थीटा, तो लिखेंगे यहाँ पे बी कॉस थीटा का स्क्वायर प्लस एस क्यू क्या है sir, S Q, S Q अभी निकाला था सामने बी साइन थीटा, तो लिख देंगे यहाँ पे सर बी साइन थीटा का स्क्वायर। अच्छा सर हमको निकालना है आर, तो यहाँ पे ए प्लस बी का आपको होल स्क्वायर का फॉर्मूला आपका याद होगा आपको, क्या है बेटा ए प्लस बी का होल स्क्वायर का formula, it is equals to क्या लिखेंगे यहाँ पे A square plus two A B plus B square. लेकिन यहाँ पे बी नहीं है, बी कॉस थीटा है, तो क्या लिखेंगे first term square plus two times first term into second term plus second term का square plus B sine theta का स्क्वायर मतलब B square sine square theta, है ना, A square plus two A into ये पूरा का पूरा बी, बी क्या है B cos theta plus B square मतलब पूरा B square cos square theta, खत्म। क्या लिखेंगे बेटा देखो R square is A square वैसे के वैसा plus two A B cos theta. यहां से हम कॉमन निकालना चाहेंगे, ये दो टर्म से हम कॉमन निकालना चाहेंगे बी स्क्वायर को। किसको कॉमन निकालना चाहेंगे? बी स्क्वायर। तो तो क्या बचेगा बेटा यहाँ पे देखो, sine square theta plus cos square theta लिखो या cos square theta plus sine square लिखो, एक ही बात है। तो क्या लिखेंगे यहाँ पे, r square is equals to a square plus two a b cos theta. और अगर आपको याद होगा तो what is sine square theta plus cos square theta, ये ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी है बेटा, this is equals to one. So finally जो हमको आर स्क्वायर यहाँ पे मिल रहा है वो है a square plus two a b cos theta plus b square. तो क्या मैं लिख सकता हूँ बेटा कि r is under root of, क्या लिखेंगे बेटा, a square plus b square plus two a b cos theta. Now this is the value of the resultant. मतलब ए का magnitude क्या है, ओपी वेक्टर का, पहले वेक्टर का magnitude क्या है ए, दूसरे वेक्टर का magnitude क्या है बी, उनके बीच का एंगल क्या है थीटा। ये एंगल नहीं है बेटा, ये तो टेल से हेड हो गया, अपने को हेड से हेड, टेल से टेल चाहिए, तो ये टेल को इस टेल से मिलाओ, ये थीटा है। तो theta is the angle between vector A and B, angle between the vector A and B. तो रिजल्टेंट का magnitude क्या होगा, under root of A square plus B square plus two A B cos theta. अब ध्यान दो, अगर आपने ये दस ले लिया, ये दस ले लिया, लेकिन थीटा अगर अलग अलग होगा, है ना, देखो गौर करके देखो, है ना, थोड़ा यहाँ पे अपन डांस करके देखते हैं, अगर ये भी दस है, ये भी दस है, तो रिजल्टेंट ये पूरा इतना हो जाएगा बेटा, ये भी दस है, ये भी दस है, तो रिजल्टेंट ये इतना हो जाएगा, ये भी दस है और ये भी दस है तो रिजल्टेंट ये इतना हो जाएगा, ये भी दस है सर और ये भी दस है तो रिजल्टेंट सिर्फ इतना हो जाएगा। देखो है तो दस दस ही फॉर एग्जाम्पल, लेकिन अगर एंगल अलग अलग है बेटा, अगर एंगल अलग है अलग है तो रिजल्टेंट भी उनके कैसे आएंगे, अलग अलग आएंगे। तो यहाँ पे हम अल्जेब्रिकली ऐड नहीं कर सकते, कैसे ऐड करना है हमको, वेक्टोरिकली। और अगर हमको वेक्टोरिकली ऐड करना है तो दो vectors के हमको magnitude पता होना चाहिए और उनके बीच का एंगल पता होना बहुत ज़रूरी है। अगर एंगल चेंज हो गया तो रिजल्टेंट भी क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। नेक्स्ट और आपको क्या पूछ सकते हैं यहाँ पे कि what is the angle between the resultant, किसके बीच का बेटा, ये रिजल्टेंट और फर्स्ट वेक्टर के बीच का एंगल है ना। तो what is that angle, phi. उस एंगल को अपन नाम दे देंगे फाई। तो देखो tan फाई क्या लिखेंगे हम यहाँ पे, देखो tan phi, what is tan phi बेटा, देखो tan phi, tan phi is opposite, what is opposite, it is S Q upon, upon क्या बेटा, ओ क्यू, क्या लिखेंगे, O Q. So S Q तो एस क्यू ही है बेटा, लेकिन ओ क्यू क्या है, O A plus A Q, नहीं sorry, O P plus P Q, O P plus P Q. So what is S Q? S Q देखो क्या है, S Q it is B B sine theta, Upon what is OP, OP A plus what is PQ, it is B cos theta. तो sir what is the angle between resultant and first vector? It is B sin theta. What is B? Magnitude of first vector. What is sin? Trigonometric ratio. Theta क्या है? Angle between A and B upon A plus B cos theta. ये हो जाएगा angle between resultant and first vector. First vector और रिजल्टेंट के बीच का क्या है ये बेटा? एंगल है। तो कैसे ध्यान में रखना है इसको? देखो रिजल्टेंट और फर्स्ट वेक्टर ना तो सेकंड वेक्टर को पकड़ो, B sin theta upon first vector A plus B cos theta. अगर आपको चाहिए angle between resultant and second vector तो किसको पकड़ना पड़ेगा? फर्स्ट वेक्टर को, that is A sin theta upon B plus A cos theta. Simple. किसके बीच का एंगल चाहिए? नहीं तो इसका नहीं, ठीक है, ऐसे ही समझ में आ रहा है आप लोगों को। So this is the formula for the resultant between the two vectors and this is the formula for the angle between the two vectors. यहाँ से आप tan theta, tan phi की वैल्यू निकाल लें और फिर phi की वैल्यू हम निकाल सकते हैं बेटा लॉग टेबल से। कौन से टेबल से निकाल सकते हैं? लॉग टेबल से, है ना। तो इस तरह से हम दो ट्रायंगल के ट्रायंगल लॉ से इसका क्या निकाल सकते हैं? रिजल्ट। अब रही बात ग्राफिकल मेथड की, तो शॉर्ट में मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखो जो लोग क्यूरियस होंगे वो फास्ट में करके भी देखें। एक ग्राफ पेपर लो बच्चा, क्या लो? ग्राफ पेपर, ठीक है। ग्राफ पेपर लो और क्या करो, स्केल लो ऑब्वियसली सर, और स्केल में ये लेना, स्केल ले लेना वन सेंटीमीटर इज वन यूनिट, ठीक है। तो मान लो अभी मुझे बनाना है पाँच सेंटीमीटर, पाँच न्यूटन का फोर्स। कितने न्यूटन का फोर्स? पाँच। तो देखो पाँच न्यूटन का ऐसा लाइन बना दो, ठीक है। और पाँच न्यूटन का फोर्स बनाना है, लेकिन यहाँ से नहीं का सिक्स डिग्री पे बनाना है। कितने डिग्री पे बनाना है बेटा? यहाँ पे सिक्स डिग्री से, तो ये हो जाएगा पाँच। फिर क्या करो आप, प्रोटेक्टर रखो यहाँ पे, ऐसा प्रोटेक्टर रखिए यहाँ पे, है ना। यहाँ से गिनिए zero, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, six degree पे लाइन मारिए और यहाँ से वापस स्केल रखिए पाँच सेंटीमीटर गिन लीजिए। तो ये हो जाएगा पाँच न्यूटन का फोर्स, क्योंकि आपने क्या लिखा है कि वन सेंटीमीटर इज वन न्यूटन, तो पाँच सेंटीमीटर बोले पाँच न्यूटन, है ना। ये एंगल कितना हो गया बेटा आपका, एंगल बिटवीन द vectors कितना हो गया, सिक्स डिग्री। और क्या करो अभी आप स्केल से इसको ज्वाइन कर लो, स्केल से इसको क्या कर लो बेटा, ज्वाइन कर लो, ठीक है। अभी आप स्केल से, स्केल से इसे मेजर करो, स्केल से इसको क्या करो, मेजर करो, और वो वैल्यू जो कुछ यहाँ पे आर की वैल्यू आएंगी वो आर की वैल्यू आप यहाँ पे लिख दो, आर की वैल्यू यहाँ पे लिख दो, ये करो आप बढ़िया, ठीक है। फिर क्या करो, इस फॉर्मूला में वैल्यूज पुट करो। ये तो क्या ग्राफिकल मेथड, तो ग्राफिकल मेथड और एनालिटिकल मेथड से आंसर सेम ही आना चाहिए। तो यहाँ पे पुट करेंगे अपन five plus five plus two A B cos sixty. तो फाइव का स्क्वायर, चलो ओवरऑल कर लेते जल्दी से, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव प्लस फाइव का square twenty five, twenty five, twenty five, fifty plus two A B cos कितना sixty, what is cos sixty, one by two, one by two cos sixty की वैल्यू वन बाई टू, सो टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो बचा क्या सिर्फ ए इंटू बी, तो ए है पाँच, बी है पाँच, तो ये पाँच पाँच पच्चीस, तो ये पच्चीस पच्चीस पच्चीस, तो ये हो जाएगा पचहत्तर, seventy five, twenty five, twenty five, twenty five, तो root seventy five, root seventy five मतलब होता है बेटा ट्वेंटी फाइव इंटू थ्री, तो फाइव रूट थ्री। तो आपकी वैल्यू जो आर की यहाँ पे आई होंगी फाइव रूट थ्री, अब रूट थ्री का वैल्यू होता है बेटा 1.732, तो ये लगभग लगभग थोड़ा मोटा मोटा सत्रह पाँची थोड़ा 86 के आसपास वगैरह यहाँ पे eight, eighty, eight point six six zero के आसपास यहाँ पे कुछ तो भी आपका आया होगा, 8.660। देखना आप करके देखना है ना, 5 सेंटीमीटर की मारो तो 5 न्यूटन फोर्स, 5 न्यूटन फोर्स मतलब 5 सेंटीमीटर यहाँ से 60 डिग्री पे और 5 सेंटीमीटर इसको ज्वाइन कर दो, तो जो यहाँ पे आपका ये जो, ये जो लाइन है, है ना, अगर 1 सेंटीमीटर एक यूनिट होगा तो ये 8.6 सेंटीमीटर मतलब कितना होगा, 8.6 न्यूटन, है ना। अगर ये 5 सेंटीमीटर मतलब 5 न्यूटन, 5 सेंटीमीटर मतलब 5 न्यूटन, तो ये 8.6 सेंटीमीटर मतलब 8.6 न्यूटन। तो ये तो ग्राफिकल मेथड से भी मिल रहा है और एनालिटिकल मेथड से भी मिल रहा है, लेकिन हर जगह अपन ग्राफ लेके जा सकते हैं क्या? नहीं लेके जा सकते बेटा, इसीलिए तो एनालिटिकल मेथड हम हमेशा पढ़ते हैं और उसी से सभी क्वेश्चंस सॉल्व करते हैं। तो ये तो हो गया एकदम बेसिक सा triangle law of vector addition. अब इसके ऊपर अपन लगाएंगे Cadbury, Dairy Milk, Cherry, chocolates and all, ताकि अपन इसके ऊपर और थोड़ा स्ट्रांग हो जाए। चलिए चर्चा को और आगे बढ़ाते हैं और यहाँ पे हम कुछ general formulas from this formula derive करने की कोशिश करते हैं। अब जनरल फार्मूलाज यानी क्या बेटा, देखो जैसे ध्यान दो, हम मान लेंगे दो vectors ए और बी, और क्या करेंगे, सबसे पहले उनको रखेंगे पैरेलल, मतलब कैसा, इस तरह से, ये वेक्टर ए जिसका डायरेक्शन ये है और ये वेक्टर बी जिसका डायरेक्शन ये है, और उनको रखेंगे ऐसा और देखेंगे उनका रिजल्टेंट क्या है। फिर इनको हम रखेंगे परपेंडिकुलर 90 डिग्री और देखेंगे उनका ये जो रिजल्टेंट है, ये यहाँ से लेके यहाँ तक ये वाला रिजल्टेंट क्या आ रहा है। फिर इनको रखेंगे एंटी पैरेलल, है ना, एक इधर और दूसरा पहले के टेल से दूसरे, पहले के हेड से दूसरे का टेल, एंटी पैरेलल रखेंगे और देखेंगे कि रिजल्टेंट क्या आ रहा है। मतलब क्यों ऐसा कर रहे हैं हम, क्योंकि हमको वैसे तो हमको 0 से लेकर 180 डिग्री तक कुछ भी एंगल हो सकता है, लेकिन जनरली 0, 90 और 180 के लिए हमें पूछा जाता है मैक्सिमम केस में। तो पहले अपन जनरल इक्वेशन निकाल लेते हैं उनके स्पेसिफिक, उसको उनको अपन, ये तो हो गया जनरल इक्वेशन हमारा, हम निकाल रहे हैं अभी स्पेशल केस। क्या निकाल रहे हैं, स्पेशल केस। जनरल मतलब फॉर एनी एंगल थीटा और स्पेशल केस मतलब फॉर स्पेशल एंगल थीटा। तो इसी फॉर्मूला को अपन निकाल कर यूज करके निकालने की कोशिश करते हैं। तो चलिए दो vectors हम ले लेंगे ए और बी, है ना। तो ये वेक्टर मैं बना देता हूँ यहाँ पे ए वेक्टर, है ना, इसको उठाएंगे अपन 10 बार और ये वेक्टर ले लेते हैं अपन दूसरा वेक्टर बी बार, ठीक है। ये हो गया हमारा वेक्टर बी बार। चलिए तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ स्पेशल केसेस। कौन से बेटा, स्पेशल लस्सी, S P E C I A L, special cases. यहाँ पे लिख देंगे अपन case number 1, case number 1, when theta is equals to 0 degree, मतलब that is both vectors are same side, कैसा साइड, सेम डायरेक्शन उनका, और आर पैरेलल। कैसे है बेटा, P A R A double L E L. चलो तो कैसे ऐड करेंगे ट्रायंगल लॉ से, देखो पहले एक ए वेक्टर ले लेंगे, ले लिया हमने ए वेक्टर, रख दिया ए वेक्टर को। अब ए वेक्टर के हेड से, ए वेक्टर के हेड से बी वेक्टर का क्या लगाओ, टेल। तो बी वेक्टर तो ये है, चलो इसको स्लाइड करो पैरेलल, इसको लगा दो इससे टेल, तो ये बन जाएगा ऐसा यहाँ पे, तो ये हो जाएगा हमारा बी वेक्टर। हो गया, ए वेक्टर हो गया, बी वेक्टर हो गया। अब रिजल्टेंट क्या है बेटा, इसको पकड़ो और इसको पकड़ो और बना दो, तो इसके ऊपर ही बनेगा। तो मैं इसके ऊपर ना बनाते थोड़ा सा नीचे बना देता हूँ, तो ये हो जाएगा हमारा रिजल्टेंट। अभी तो ऐसे ध्यान में आ रहा है कि ए प्लस बी करके, लेकिन हम प्रूफ भी करेंगे बाय यूजिंग दिस फार्मूला, ठीक है। तो चलिए, तो एंगल कितना है बेटा इनके बीच में और बी के बीच में जीरो, मतलब बोथ vectors कैसे है बेटा, पैरेलल है। कैसे है, parallel. So what is the formula of resultant, it is under root of, क्या लिखेंगे बेटा, देखो यहाँ पे ए स्क्वायर प्लस लिखेंगे बी स्क्वायर प्लस लिखेंगे क्या लिखेंगे टू ए बी, और क्या लिखेंगे cos of zero degree, cos of zero degree. चलिए सॉल्व कर लेते हैं। तो आर इज इक्वल्स टू क्या मिल रहा है हमको, देखो under root of A square plus B square plus two A B, A square plus B square plus two A B. अब देखिए ये किसका एक्सपांशन है, ध्यान दो किसका एक्सपांशन है, अंडर रूट ऑफ, ध्यान दो A plus B whole square का एक्सपांशन है बेटा ये, A square plus two A B plus B square, खत्म। तो स्क्वायर और स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा, कैंसिल, तो क्या बचेगा, R is A plus B, खत्म। तो अगर दो vectors होंगे बेटा और वो कैसे होंगे, एक दूसरे को पैरेलल होंगे, तो सीधा सीधा आंख बंद करना और उनका रिजल्टेंट होगा ए प्लस बी, खत्म। अब आप बोलोगे सर ये तो अलजेब्रिक एडिशन हो गया, अरे भाई स्पेशल केस है, जीरो डिग्री है, टेन डिग्री होता तो twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, एक सौ दस, एक सौ बीस, तो फिर क्या करते, जीरो डिग्री के लिए सिर्फ ये स्पेशल केस है, इसलिए तो बोल रहा हूँ, है ना। और डायरेक्शन क्या रहेगा बेटा, वही जो दोनों वेक्टर का डायरेक्शन है वो, ठीक है। So this is A plus B. इसमें भी और एक, अगर दो vectors, दोनों vectors बेटा सेम होते, ए भी दस होता, बी भी दस, तो दस और दस कितना होता, बी। तो ऐसा लिख दूं मैं यहाँ पे कि इफ ए का magnitude, ए क्या है बेटा, ए का magnitude, बी क्या है, बी का magnitude, ए का magnitude और बी का magnitude अगर सेम होता, इतना कॉम्प्लिकेटेड लिखने के बजाय सर ऐसा लिखो ना कि if A is equals to B, तो क्या लिख सकते हैं अपन, आर टू ए लिख सकते या फिर टू बी भी लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि बी ही ए है तो A plus A two A, और ए ही बी है, गंगाधरी शक्तिमान है, तो B plus B two B, खत्म। तो इस तरह से हम यहाँ पे लिख सकते हैं। ये हो गया हमारा स्पेशल केस वन। अब लिखेंगे अपन स्पेशल लस्सी केस टू। क्या लिखेंगे बेटा यहाँ पे, केस टू। क्या है हमारा case two, when Theta is equals to zero degree. नहीं नहीं जीरो तो हो गया sir, theta is 90 degree sir, theta is 90 degree means both vectors both are perpendicular, both are perpendicular to each other नहीं लिखता हूँ, बोथ आर परपेंडिकुलर जाने दो, टू ईच अदर। आप साथ साथ लिख भी सकते हो, इसलिए मैं थोड़ा स्लो चल रहा हूँ, है ना, ताकि आपको लिखने में भी स्पेस मिले, आपको सेपरेट से अलग वीडियो देखना ना पड़े, ठीक है। दो vectors अगर एक दूसरे को परपेंडिकुलर होंगे बेटा तो देखो इस तरह से फिगर बनेगा, ये हो जाएगा हमारा ए बार, है ना, ए बार, और बी बार देखो बी बार कैसा है, इसको परपेंडिकुलर है तो ऐसा होगा बेटा, देखो इसके हेड से बी का टेल लगेगा तो लगा देंगे बी बार यहाँ पे ऐसा, ये हो जाएगा हमारा बी बार, तो ये क्या हो जाएगा हमारा dot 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 dot, ये हो जाएगा हमारा resultant R bar, resultant R bar. Angle कितना है देखो, अगर आप इसको स्लाइड करें, बी को अगर आप स्लाइड करें तो आपको मिलेगा 90 डिग्री, टेल से टेल मिला। चलो वापस फॉर्मूला इस्तेमाल करते हैं, R is equals to under root of लिखेंगे A square plus B square. ऐसे केस में रिजल्टेंट क्या होता है, इसलिए फॉर्मूला इस्तेमाल करना पड़ेगा रिजल्टेंट का। तो आर हो जाएगा अंडर रूट ऑफ भाई साहब A square plus B square plus two A B cos of 90, और सारी दुनिया को पता है कॉस 90 की वैल्यू जीरो है, तो zero into two A B zero, तो क्या बन गया आर, आर बन गया under root of A square plus B square, A square plus B square. तो अगर दो vectors एक दूसरे को म्यूचुअली परपेंडिकुलर होंगे तो उनका रिजल्टेंट बनेगा अंडर रूट ऑफ एक के magnitude का स्क्वायर प्लस दूसरे के magnitude का square, A square plus B square. और उसमें भी अगर दोनों सेम टू सेम होंगे, अगर गंगाधर ही शक्तिमान होगा तो आर हो जाएगा under root of A square plus B, B क्या है ए स्क्वायर, मतलब ये हो जाएगा बेटा टू ए स्क्वायर, मतलब ये हो जाएगा रूट टू ए। या फिर अगर ए बी जितना होता तो आर क्या लिखते हैं अपन, अंडर रूट ऑफ ए ही बी है तो B square plus B square क्या है बी स्क्वायर ये, तो ये हो जाएगा टू बी स्क्वायर, मतलब ये हो जाएगा रूट टू बी। मतलब अगर दोनों सेम होंगे तो क्या है कहेंगे हम कि उनके बीच का जो एंगल है, सॉरी जो रिजल्टेंट है उसका magnitude क्या है बेटा root two times individual vector. अगर सेम होगा तो नहीं तो फिर under root of A square plus B square, A square plus B square. चलिए इसमें अपन रिजल्टेंट का एंगल भी निकाल सकते थे, लेकिन वो कभी बाद में निकालेंगे, ठीक है। आगे चलकर हमको न्यूमेरिकल्स सॉल्व करने ही हैं, है ना। इसमें देखो what will be the angle between resultant and first vector, zero degree. यहाँ पे देखो अगर ये सेम होगा, सेम की बात कर रहा हूँ मैं, सेम, तो ए और बी दोनों सेम है बेटा, तो अगर ये दोनों सेम तो ये दोनों एंगल सेम, ये 90 है तो ये 45 45 हो जाएगा। और वैसे भी आप tan थीटा के फॉर्मूला में पुट करके देख सकते हो, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, फिलहाल अपन इतना डीप में नहीं जाएंगे, अपन बेसिक बेसिक ही पढ़ रहे फिलहाल यहाँ पे, ठीक है, ज़्यादा स्ट्रेस मत लीजिए। Next case three, case three, क्या है case three, when, when theta is equals to क्या लिखेंगे बेटा, जीरो डिग्री, जीरो हो गया सर, वन एटी डिग्री, कितना डिग्री, वन एटी डिग्री। मतलब कैसे दोनों वेक्टर एक दूसरे को एंटी पैरेलल बेटा, एंटी पैरेलल। तो कैसे लिखेंगे देखो, सबसे पहले ए वेक्टर निकालेंगे ए बार, और फिर क्या लिखना है बेटा उसको, उसमें से सब्ट्रैक्ट क्या करना है, बी वेक्टर। तो बी वेक्टर कैसे लिखना पड़ेगा, एंटी पैरेलल, मतलब ए और बी में एंगल कितना होना चाहिए, वन एटी। तो अगर बी में ऐसा लिखो तो एंगल तो जीरो हो गया, ये नाइन्टी हो गया, तो ये वन एटी ऐसा हो जाएगा, है ना। वन एटी मतलब ऐसा बना देंगे, तो ये हो जाएगा हमारा बी बार जो उसके ऊपर ही बनेगा ऐसा। तो रिजल्टेंट क्या होगा सर, रिजल्टेंट होगा, देखो पहला पकड़ो और दूसरे का ये पकड़ो, तो ये हो जाएगा आपका रिजल्टेंट आर बार। तो सीधा सीधा मैं आर बार को क्या लिख सकता हूँ सर, ए माइनस बी, है ना। लेकिन अपने को फॉर्मूला से बताना है कि R is under root of, क्या लिखेंगे बेटा यहाँ पे बोलो, A square plus B square plus two A B cos of theta. तो क्या लिखेंगे, आर के वैल्यू अंडर रूट ऑफ क्या लिखेंगे, A square plus B square plus two A B, what is cos theta, cos one eighty degree. Cos one eighty हो जाएगा सर माइनस वन, क्या हो जाएगा cos one eighty minus one, है ना। एलिड एंगल में हमने देखा है, तो लिखेंगे यहाँ पे A square plus B square minus one into two A B is minus two A B, है ना। चलो गौर करो किसका फॉर्मूला है ये, किसका फॉर्मूला है, under root of A minus B का whole square, A minus B का होल स्क्वायर, स्क्वायर से स्क्वायर रूट हो जाएगा कैंसिल, तो आर क्या बचेगा बेटा, ओनली ए माइनस बी। देखो वही बन रहा है। और डायरेक्शन क्या बनेगा, देखो जो वेक्टर बड़ा है, अगर ए बड़ा होगा तो ए की दिशा में, बी बड़ा होगा तो बी की दिशा में। देखो अगर बी बड़ा होता तो फिर रिजल्टेंट ऐसा बन जाता है यहाँ पे, तो बी की दिशा में हो जाता है ना। उसमें भी केसेस, अगर इफ गंगाधरी शक्तिमान होता, ए अगर बी होता तो आर क्या होता बेटा, जीरो। आर क्या होता, जीरो। क्यों? क्योंकि ए ही बी है तो ए में से ए चला गया तो आंसर जीरो। तो ये तो हो गया बेटा स्पेशल केसेस। क्या कि अगर दो vectors के बीच का एंगल जीरो डिग्री होगा, मतलब अगर दो vectors कैसे होंगे पैरेलल, तो कुछ नहीं करना है, सीधा सीधा जो रिजल्टेंट होगा वो होगा दोनों के magnitude का एडिशन ए प्लस बी। अगर दो vectors एक दूसरे को म्यूचुअली परपेंडिकुलर होंगे बेटा, मतलब एंगल कितना है उनके बीच का 90 डिग्री, टेल से टेल का एंगल अगर 90 डिग्री है तो आंख बंद करके रिजल्टेंट का फॉर्मूला क्या होगा बेटा, under root of A square plus B square. अगर सेम रहे तो root two times the individual vector that is A या फिर बी। अगर एंगल 180 डिग्री होगा बेटा, मतलब एक दूसरे को कैसे है एंटी पैरेलल है, तो आंख बंद करके जो रिजल्टेंट होगा वो होगा बेटा ए माइनस बी, और सेम होंगे तो फिर जीरो, क्योंकि इसमें से वही कट रहा है। ठीक है, तो चलिए ये तो हो गया हमारा वेरिएबल्स के फॉर्म में स्पेशल केसेस का डिस्कशन। अभी हम क्या करेंगे, वापस से दो vectors लेंगे, लेकिन अभी हम उनको magnitude दे देंगे। जैसे एक हो जाएगा आठ, दूसरा हो जाएगा छः, और बोलेंगे कि zero, thirty, sixty, ninety, one twenty, one fifty, one eighty, इनके लिए क्या निकालो, ए और बी के क्या निकालो बेटा, वैल्यूज निकालो। Let's start.
चलिए दो vectors हम यहाँ पे अभी कंसिडर करेंगे जिनके magnitude रहेंगे। इनका magnitude ए का magnitude हम ले लेंगे बेटा एट यूनिट्स। अभी कुछ भी हो सकता है, फोर्स वेक्टर होगा तो यूनिट होगा न्यूटन, डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट वेक्टर होगा तो यूनिट होगा मीटर, और इसको हम ले लेंगे सिक्स यूनिट्स। क्या ले लेंगे बेटा यहाँ पे सिक्स यूनिट, ठीक है, कुछ भी हो सकता है। अब चलो यहाँ पे क्या लिखेंगे कि फाइंड, क्वेश्चन लिख देंगे कॉमन क्वेश्चन कि find find the resultant magnitude of the two vectors A and B, A and B question आ रहा है ना इसके अंदर, of the two vectors A and B for for theta is equals to zero degree मतलब parallel, thirty degree, sixty degree, ninety degree, one twenty degree, one fifty degree and one eighty degree. Zero से लेकर वन एटी तक सभी निकाल लेते हैं। चलो let's start with solution. So we know that, हमको पता है, वी नो that, आप मेरे साथ साथ भी सॉल्व कर सकते हैं, इसलिए मैं स्लो स्लो ही चल रहा था कि आप भी वीडियो देखते देखते आप भी अपने बुक में लिखते रहें। We know that the formula for resultant is under root of general formula A square plus B square plus two A B cos of theta. Now first case, पहले के लिए अप्लाई करेंगे। थीटा की वैल्यू क्या है बेटा, जीरो डिग्री। तो सिंपल जीरो मतलब क्या कि ये ए बार और ये बी बार, तो ये हो जाएगा आर बार, तो ये आठ, ये छः, ये हो जाएगा फोर्टीन। तो ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है, सीधा सीधा लिख देते अपन। क्या लिख देते थे, देखो यहीं पे पुट करेंगे, डायग्राम बनाते जाएंगे और इसी में पुट करते जाएंगे। For theta is equals to zero क्या लिखेंगे बेटा, R is equals to under root of A square मतलब आठ का स्क्वायर सिक्सटी फोर, बी स्क्वायर मतलब सिक्स का square thirty six plus two into A कितना है बेटा eight into six into cos zero कितना है वन। तो देखो eight two jar sixteen, sixteen four jar sorry sixteen six jar ninety six, ninety six और ये हंड्रेड कितना हो जाएगा वन नाइन्टी सिक्स। और वन नाइन्टी सिक्स किसका है बेटा रूट फोर्टीन, तो ये हो जाएगा फोर्टीन यूनिट्स, सीधा सीधा आठ और छः फोर्टीन यूनिट्स खत्म। बी केस क्या ले लेंगे, theta is equals to thirty degree, R is equals to, finally मैं इसका जो आउटकम आएगा ना वो एकदम ब्यूटीफुल एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। पहले अपन वैल्यूज निकाल लेते हैं। तो क्या हो जाएगा देखो vectors वही है बेटा, तो A square plus B square plus two into A into B, क्या है बेटा कॉस थर्टी, कॉस थर्टी की वैल्यू है root three by two, root three by two. तो देखो इसका आंसर क्या आएगा, देखिए ये तो हो जाएगा टू से टू कैंसिल हो जाएगा बेटा, है ना, ये तो हो जाएगा हंड्रेड, ये हो जाएगा फोर्टी एट, है ना। तो इसको अपन ऐसा भी लिख सकते हैं hundred plus हंड्रेड प्लस ये forty eight into root three, तो फोर्टी एट रूट थ्री। अभी रूट थ्री की value one point seven three two होती है, तो लगभग लगभग one point seven three two five ज़ार, तो ये एटी फाइव के आसपास, सॉरी हाँ seventeen one point seven three two into लगभग लगभग एटी फाइव के आसपास कुछ तो भी आ जाएगा। तो ये लिख देते हैं अपन यहाँ पे वन एटी फाइव, ठीक है, एकदम अप्रोक्सीमेशन पे लिख रहा हूँ मैं तो, लेकिन इसका आंसर आएगा बेटा फोर्टीन से कम ही, क्योंकि रूट ऑफ वन नाइन्टी सिक्स अगर फोर्टीन है तो रूट ऑफ वन एटी फाइव फोर्टीन से थोड़ा कम ही आएगा, ठीक है। नेक्स्ट ले लेते हैं यहाँ पे थीटा इज इक्वल्स टू कितना बेटा सिक्सटी डिग्री, तो रिजल्टेंट क्या हो जाएगा देखो, अगर साठ डिग्री एंगल होता, vectors अभी भी वही है, कौन आठ और छः, तो under root of A square plus लिखेंगे यहाँ पे बी स्क्वायर प्लस लिखेंगे two into A into B into cos of sixty होगा बेटा यहाँ पे वन बाई टू, है ना, आपको साइन कॉस टेन सबकी वैल्यू पता है, दो से दो हो जाएगा कैंसिल, एट सिक्स आर फोर्टी एट, तो ये हंड्रेड प्लस फोर्टी एट तो under root of one forty eight हो जाएगा, ये ये हो जाएगा under root of one forty eight, ठीक है। इससे और कम आ रहा है, यूनिट्स लिख देंगे, देखो और कम आ गया, एंगल बढ़ गया। तो नेक्स्ट ले लेंगे बेटा, देखो कितना थीटा इज इक्वल्स टू कितना नाइन्टी डिग्री, तो ये तो ऐसे ही पता है अपने को, R is under root of A square plus B square सीधा सीधा है ना, लेकिन तभी भी अपन लिखेंगे under root of A square plus B square plus two A, ये तो जीरो ही होना है, ए बी है ना, कॉस नाइन्टी कितना है बेटा जीरो, तो ये पूरा जीरो ही हो जाएगा, तो आंसर बचेगा root of hundred. Root of hundred माने कितना यूनिट्स हो गया बेटा टेन यूनिट्स। देखो और कम आ गया, और कम आ गया, देखो और करेंगे A B C D E, theta is equals to कितना बेटा वन ट्वेंटी डिग्री, तो आर क्या हो जाएगा देखो अंडर रूट ऑफ क्या लिखेंगे बेटा यहाँ पे ए स्क्वायर मतलब सिक्सटी फोर प्लस बी कितना है सिक्स, उसका thirty six plus two A into B into cos of one twenty. अब कॉस वन ट्वेंटी कितना होगा देखो, cos one twenty it will be minus one by two, है ना, एलाइड एंगल्स में हमने ये पढ़ा है, तो टू से टू कैंसिल, तो ये हो जाएगा hundred minus eight six are forty eight, forty eight into minus one minus forty eight, तो हंड्रेड माइनस फोर्टी एट ये हो जाएगा रूट ऑफ फिफ्टी टू, तो ये हो जाएगा रूट फिफ्टी टू यूनिट्स लिख लेते सीधा सीधा, root fifty two units, root fifty two units, है ना। हम ऐसे भी निकाल सकते हैं बेटा, देखो कॉस मेरा गलत हो गया क्या, cos one twenty, cos of one twenty कैसे लिखेंगे अपन कॉस वन ट्वेंटी बेटा, इसको लिख सकते हैं अपन कॉस ऑफ नाइन्टी प्लस क्या लिखेंगे नाइन्टी प्लस थर्टी, हाँ गलत नहीं बराबर है, कॉस नाइन्टी प्लस थर्टी। अब नाइन्टी है इसका मतलब कॉस का क्या हो जाएगा यहाँ पे साइन, और एंगल कितना है थर्टी। अब ये एंगल कौन से क्वाड्रेंट में आ रहा है सेकेंड, सेकेंड में ऑल पहले इसमें सभी पॉजिटिव होते हैं, दूसरे इसमें साइन पॉजिटिव होता है, तो कॉस कैसा होगा निगेटिव, तो minus sine thirty, minus sine thirty मतलब माइनस वन बाई टू, एकदम बराबर है सर, आप टेंशन ही मत लो।
टेंशन मत लो सर, बराबर है minus one by two root fifty two, ठीक है। चलिए और एंगल बढ़ा देंगे, थीटा इज इक्वल्स टू कितना हो जाएगा 150 डिग्री, तो आर हो जाएगा अंडर रूट ऑफ क्या लिखेंगे बेटा, A square plus B square plus two A B cos 150, cos 150 होगा बेटा minus root three by two, two से टू कैंसिल, तो क्या हो जाएगा 100, यहाँ पे था 100 प्लस 48 रूट थ्री, यहाँ पे हो जाएगा 100 माइनस कितना बेटा 48 रूट थ्री, तो लगभग लगभग ये 85 के 85 के आसपास 86 वगैरह कुछ होता है, है ना, 86, तो इसको 186 कर देंगे लगभग लगभग थोड़ा ये, तो ये हो जाएगा बेटा अप्रोक्सीमेटली माइनस एटी सिक्स कर देंगे तो ये हो जाएगा रूट ऑफ कितना बेटा 14 यूनिट्स, देखो उससे भी कम हो गया रूट फोर्टीन। एफ के बाद आएगा जी, जब थीटा कितना बेटा हमारा, देखो थीटा है 180 डिग्री, देखो इसके बाद हम बहुत खूबसूरत सा इसका डायग्राम भी बना देंगे, ठीक है, अंडर रूट ऑफ, अभी ये 180 मतलब एंटी पैरेलल बेटा, तो सीधा सीधा A minus B, A minus B मतलब दो आंसर आना है इसका, तो अभी भी करेंगे अपन, तो ये 64 प्लस 36 प्लस 2 इंटू क्या लिखेंगे बेटा ए इंटू बी इंटू क्या लिखेंगे बेटा cos of 180 that is minus one, तो देखो एट टू ज़ार सिक्सटीन, सिक्स ज़ार ninety six into minus one minus ninety six, तो हंड्रेड माइनस नाइन्टी सिक्स मतलब फोर, तो यहाँ पे लिख देंगे रूट फोर, रूट फोर मतलब बेटा two units, sorry sorry one eighty ना, A square plus B square plus two A B cos, हाँ टू यूनिट्स कितना हो जाएगा बराबर, कितना आ जाएगा टू यूनिट्स। अब देखिए बेटा गौर से, हमने vectors वही लिया है ए और बी, बस एक बार क्या किया ए और बी ऐसा रखा, फिर एंगल 30 डिग्री कर दिया, फिर 60 कर दिया, फिर 90 कर दिया, फिर 120 कर दिया, फिर 150 कर दिया और बाद में कर दिया 180। अब आप गौर करना रिजल्टेंट क्या हो रहा है, रिजल्टेंट क्या है बेटा, ये और ये इसके बीच का डिस्टेंस, तो 0 डिग्री के लिए देखो 8 और 6 14, 30 डिग्री के लिए देखो थोड़ा कम हो गया उससे, 60 के लिए देखो उससे और थोड़ा कम हो गया, 90 के लिए देखो उससे और थोड़ा कम हो गया, 120 के लिए देखो उससे और थोड़ा कम हो गया, 150 के लिए देखो और कम हो गया, और 180 के लिए सबसे कम मतलब ये 2। तो यही तो हो रहा है। देखो ए बार ये ले लेंगे हम, ठीक है, ए बार 8 यूनिट्स, ब्यूटीफुल फिगर, ये बी हो जाएगा 6 यूनिट्स, तो ए और बी ये कितना हो जाएगा बेटा टोटल बताओ, ए और बी ये हो जाएगा 14, एंगल कितना है 0, एंगल थोड़ा बढ़ा देंगे 30 डिग्री कर देंगे तो रिजल्टेंट ये हो जाएगा बेटा, देखो इससे थोड़ा कम है ये भी रिजल्टेंट, 6 डिग्री कर देंगे बेटा 60 तो देखो रिजल्टेंट और कम हो गया है ना, 90 डिग्री कर देंगे बेटा तो रिजल्टेंट देखो और कम हो गया, और ये तो आप पाइथागोरस थ्योरम से भी निकाल सकते हैं, 8 square 6 square, 8 6 and 10 Pythagoras triplet है, है ना, 8 6 90 डिग्री हो गया, 0 30 60 90 120 करो बी बार और, है ना, ये तो 60, ये ये वाला एंगल बिटवीन टेल से टेल, मतलब देखो टेल से टेल मतलब क्या बेटा, बी बार को साइड करो इसके टेल से तो 120 मिलेगा आपको, तो और कम हो गया, देखो रिजल्टेंट अभी इतना ही हो गया है ना, और कम कर दो बेटा 150 कर दो तो रिजल्टेंट देखो और कम हो गया, और क्या कर दो बेटा पूरा 180 कर दो तो रिजल्टेंट सबसे कम हो गया।
समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? सिर्फ दो ही बचेगा। तो इस तरह से ब्यूटीफुली है। देखो पहले रिजल्टेंट ये था, बाद में रिजल्टेंट ये बना, बाद में ये बना, बाद में ये बना, बाद में ये बना, बाद में ये। अभी डायग्रामेटिकली एकदम सही नहीं आया मेरा, लेकिन आई होप ये इससे और इससे तो आपको थोड़ा समझ में आ ही गया होगा। तो इससे और एक ब्यूटीफुल चीज़ यहाँ पे सीखने लायक है बेटा, देखो ध्यान दो। रिजल्टेंट मैक्सिमम कब होता है? रिजल्टेंट इज मैक्सिमम, रिजल्टेंट कोई भी दो वेक्टर का रिजल्टेंट, रिजल्टेंट मैक्सिमम कब होता है बेटा? जब दो vectors के बीच का एंगल कितना होता है? जीरो डिग्री। कितना होता है? जीरो डिग्री। तो रिजल्टेंट रहेगा बेटा मैक्सिमम ए प्लस बी। क्या रहेगा resultant maximum? A plus B. Resultant minimum कब रहेगा बेटा? रिजल्टेंट मिनिमम जब एंगल कितना रहेगा बेटा? 180 डिग्री, मतलब एंटी पैरेलल, और वो क्या रहेगा बेटा? ए माइनस बी। क्या रहेगा बेटा? ए माइनस बी। तो कुछ भी करके फॉर एनी वैल्यू, थीटा की वैल्यू क्या हो सकती है? जीरो से 180 आगे भी हो सकती है, लेकिन फिर तो वो कम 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 ही होता जाएगा ना। तो for any value of theta maximum value हो सकती है दोनों का एडिशन, दैट इज आठ और चार छह, मतलब आठ और अगर छह दिया होगा तो चौदह, इससे ऊपर अभी रिजल्टेंट हो नहीं सकता। और मिनिमम कब रहेगा बेटा? जब एंटी पैरेलल रहेगा तो आठ माइनस छह दो, अब दो से कम हो नहीं सकता। तो मैक्सिमम वैल्यू क्या होंगी बेटा? A plus B, A minus B. तो जैसे जैसे देखो जीरो, जब एंगल जीरो था तब चौदह, और जब वन एटी हो गया तब क्या हो गया? दो। तो चौदह से दो के बीच में for any value of angle theta के लिए रिजल्टेंट रहेगा। तो अगर आपको कोई बोल दे कि बताओ कौन से एंगल के लिए वैल्यू इन दोनों, अगर vectors ए एट, एट है बेटा और बी सिक्स है, तो बताओ for what angle of theta is there value resultant one. तो ये हो ही नहीं सकता क्योंकि मिनिमम ही ए माइनस बी दो है, उससे दो से कम हो नहीं सकता, तो एक रिजल्टेंट हो नहीं सकता। तीन हो सकता है, तीन हो सकता है, तीन हो सकता है। चलो मैं आपको और बढ़िया से इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। देखो जैसे मान लो यहाँ पे रिजल्टेंट कितना है बेटा, सिक्सटी डिग्री के लिए रिजल्टेंट, सिक्सटी डिग्री के लिए रिजल्टेंट, अच्छा फॉर इस, इसके लिए ले लेते हैं अपन, थर्टी डिग्री के लिए रिजल्टेंट कितना है? रूट वन एटी सिक्स, और सिक्सटी के लिए कितना है बेटा? रूट वन फोर्टी एट। तो अगर मैं इसके बीच का एक एंगल ले लूँ theta is equals to forty five degree, है ना, तो रिजल्टेंट क्या आएगा? देखो 45 डिग्री पे मैंने आपको पहले ही बोला था 45 डिग्री पे रिजल्टेंट क्या आएगा? Under of A square plus B square plus two A B cos 45। तो देखते हैं 45 के लिए इन दोनों के बीच में कहीं तो भी रिजल्टेंट आएगा, तो क्या आएगा बेटा रिजल्टेंट? देखिए R is equals to under root of क्या लिखेंगे, ए स्क्वायर मतलब 64, बी स्क्वायर मतलब बेटा 36, प्लस क्या लिखेंगे बेटा two A B cos 45 मतलब वन बाई रूट टू बेटा। तो देखो रूट टू वन जार और रूट टू रूट टू जार होगा, एट सिक्स जार forty eight, forty eight root two, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं hundred, hundred plus forty eight root two, forty eight root two, root two क्या होती है बेटा one point four one four, one point four one four. तो लगभग लगभग यहाँ पे आंसर आएगा इसका फोर्टीन इंटू इसको फिफ्टी पकड़ लेते हैं तो वन पॉइंट फोर इंटू फिफ्टी हो जाएगा सेवेंटी, तो रूट वन सेवेंटी आंसर आएगा। तो देखो क्या रूट वन सेवेंटी के आसपास अप्रोक्सीमेटली, क्या रूट वन सेवेंटी इसके बीच में आ रहा है बेटा? बिल्कुल ऑब्वियसली देखो थर्टी के लिए रूट वन एटी सिक्स, फोर्टी फाइव के लिए रूट वन सेवेंटी और सिक्सटी के लिए रूट वन फिफ्टी। अब आपको उल्टा भी दे सकते हैं ऐसा कि रिजल्टेंट रूट वन सेवेंटी है तो बताओ एंगल कितना है, तो बस फॉर्मूला यही रहेगा, बस आर के जगह हम क्या लिखेंगे रूट वन सेवेंटी और निकालेंगे कि एंगल कितना है, खत्म। बस थीटा नहीं दिया है, आर दिया है। यहाँ पे इन सब केस में मैंने आपको क्या दिया है, थीटा दिया है, ए भी दिया है और आर निकालने के लिए कहा है। अभी मैं क्या बोल रहा हूँ आपको कि ए और बी दोनों दिया है, रिजल्टेंट भी दिया है और पूछेंगे कि थीटा क्या है। तो अगर मैंने बोल दिया आपको कि रिजल्टेंट है बेटा रूट वन ट्वेंटी, रूट वन ट्वेंटी तो बताओ थीटा क्या आ सकता है। तो देखो रूट वन ट्वेंटी इसके और इसके बीच में आएगा तो थीटा आएगा बेटा सिक्सटी और नाइन्टी के बीच में। ट्राई करना है, चलो कर लेते। कितना, रूट वन ट्वेंटी। टेंशन मत लो, मैं हूं ना, किसका है ये तुमको इंतजार, मैं हूं ना। कितना निकालना बेटा, one twenty, root one twenty resultant दिया है हमको रूट वन ट्वेंटी, तो इधर कर लेते हैं। तो क्या लिखेंगे बेटा, R R is under root of क्या लिखेंगे, A square plus B square plus two A B, है ना, कॉस ऑफ थीटा। चलो आर क्या है बेटा, रूट वन ट्वेंटी, तो यहीं पे स्टेप्स बचाने के लिए मैं लिख देता हूँ रूट वन ट्वेंटी। रूट है, taking square root on both side से दोनों स्क्वायर कर देंगे तो रूट गायब हो जाएगा। तो लिखेंगे one twenty is equal to A square मतलब सिक्सटी फोर, बी स्क्वायर मतलब thirty six, two into A into B, है ना। और कॉस कितना है बेटा आपका, कॉस थीटा, वही तो निकालना है सर, कॉस थीटा ही तो निकालना है। तो देखो ये हो जाएगा one twenty is equals to, ये हो जाएगा बेटा हंड्रेड प्लस ये हो जाएगा आपका फोर्टी एट कॉस थीटा। तो ये हंड्रेड इधर लेके आ जाओ तो ये हो जाएगा twenty is equals to forty eight cos theta. तो कॉस थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, cos theta will be twenty by forty eight. तो कॉस थीटा हो जाएगा आपका टेन बाय ट्वेंटी फोर मतलब फाइव बाय ट्वेल्व, तो ये हो जाएगा फाइव बाय ट्वेल्व। क्या बेटा, कॉस थीटा। अब कॉस थीटा की वैल्यू फाइव बाय ट्वेल्व अपन किससे निकालेंगे, लॉग टेबल से। तो आप देखो लॉग टेबल से अगर आप कॉस फाइव बाय ट्वेल्व की वैल्यू निकालोगे तो आपको आंसर इससे कम ही मिलेगा। और वैसे भी देखो ना, कॉस सिक्सटी क्या है, root three by cos sixty क्या है, वन बाय टू। कॉस सिक्सटी कितना है बेटा, वन बाय टू मतलब जीरो पॉइंट फाइव। और कॉस नाइन्टी क्या है बेटा, जीरो। तो फाइव बाय ट्वेल्व इसके बीच में कहीं तो भी आता है, जीरो और जीरो फाइव के फाइव बीच में फाइव बाय ट्वेल्व होता है बेटा, ट्वेल्व एट मतलब जीरो पॉइंट फोर कुछ तो भी होगा ये, है ना, कुछ तो भी जो कुछ होगा, तो इसके बीच में आएगा कहीं तो भी। तो वैसे भी वेरीफाई हो रहा है है ना। तो हो सकता है आपको ए और बी दे दिया जाए, थीटा दे दिया जाए और बोलेंगे कि आर निकालो। हो सकता है कि आपको आर दे दे और बोले क्या निकालो, थीटा निकालो। तो अगर क्वेश्चन ऐसा आ गया कि भाई रिजल्टेंट है सिक्सटीन, बताओ एंगल क्या है, तो आप बोलोगे कुछ नहीं हो सकता, आठ और छः का रिजल्टेंट चौदह के ऊपर नहीं हो सकता सर, सोलह बोला आपने, गलत बोला। क्लियर है? So this is nothing but how to find the resultant of the two vectors A and B for different different angles. चलिए एक सेकंड मुझे देखने दीजिए कितना ये हुआ है। तो ऑल राइट, थोड़ा काफी बड़ा सा वीडियो बन चुका है यहाँ पे। तो एक काम करेंगे हम, इसी के साथ साथ आगे चलकर एक एक छोटा सा न्यूमेरिकल फास्ट में ले लेते हैं और बाद में हम पैरेललोग्राम लॉ पढ़ेंगे।
ठीक है, तो बोल रहा है कि if magnitude of A bar, मतलब ए वेक्टर दिया है आपको 8 यूनिट्स और बी वेक्टर दिया है आपको magnitude उसका 6 यूनिट्स, ठीक है। अब यूनिट्स मतलब न्यूटन हो सकता है, मीटर कुछ भी हो सकता है, ठीक है। और उनके बीच का एंगल ए और बी, ए और बी के बीच का एंगल है 90 डिग्री। तो पूछा है then find the resultant in magnitude and direction, दोनों निकालना है। तो सबसे पहले काम सुंदर डायग्राम, पहले बना लेंगे अपन सुंदर डायग्राम। तो ये हो जाएगा बेटा हमारा ए बार, ठीक है। ए बार का magnitude हमको कितना दिया है बेटा, 8 यूनिट्स। और दूसरा क्या है बेटा, बी बार। तो पहले के हेड से बी का टेल रहेगा, लेकिन एंगल कितना 90, तो यहाँ से 10 20 30 40 60 50 60 70 80 90, चलो बना लो 90 यहाँ पे खत्म। तो ये हो जाएगा हमारा बी बार। और magnitude ऑफ बी बार कितना दिया है हमको, 6 यूनिट्स। कितना दिया है, 6 यूनिट्स। तो ये जो बची हुई डॉटेड लाइन है ये हो जाएगा हमारा resultant R bar, which is A bar plus B bar, ठीक है। क्या फॉर्मूला है बेटा आर का, R is under root of, क्या लिखेंगे यहाँ पे, A square plus B square plus two A B cos of theta. तो आर हो जाएगा under root of, what is A square बेटा, ए स्क्वायर हो जाएगा 64, हाँ, प्लस बी स्क्वायर क्या हो जाएगा बेटा 36 प्लस टू इंटू वही हो गया पिछला वाला 6 इंटू कॉस 90 0। काय को लिखा सर, पता ही तो था स्पेशल केस है, under root of A square plus B square, इतना क्यों करते हो सर। तो ये लिख देंगे अंडर रूट ऑफ 100, ये तो पूरा जीरो हो जाएगा, तो आंसर आ जाएगा बेटा 10 यूनिट्स। तो ये तो सीन क्लियर है बेटा कि ये जो लेंथ है, अगर ये 8 सेंटीमीटर की होंगी, ये 6 सेंटीमीटर की अगर होंगी तो ये होगी 10 सेंटीमीटर की लेंथ, ये तो क्लियर हो गया। पाइथागोरस थ्योरम से भी क्लियर हो जाता है वैसे। अभी बात होती है कि व्हाट इज द एंगल, है ना, डायरेक्शन भी निकालना है हमको, क्या निकालना है direction, angle made by the resultant with X axis. तो क्या फॉर्मूला है, angle made by the resultant with, with first vector, तो लिखेंगे second vector that is B sine theta upon लिखेंगे क्या, A plus B cos theta, A plus B cos theta. So what is B बेटा, बी, बी देखो कितना है 6 इंटू क्या लिखेंगे साइन थीटा, मतलब साइन 90 अपॉन लिखेंगे ए, ए कितना है बेटा 8 प्लस 6 लिखेंगे बेटा कॉस 90, कॉस 90। तो कितना हो जाएगा ये देखिए, ये हो जाएगा, चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो ये क्या मिल जाएगा यहाँ पे 6 साइन 90, तो ये हो जाएगा 6 इंटू साइन 90 मतलब बेटा 1, 8 वैसे के वैसा प्लस क्या लिखेंगे 6 इंटू कॉस 90 होता है 0, तो ये हो जाएगा 6 इंटू 1 61, नहीं बेटा 6 इंटू 1 6 अपॉन 8 प्लस 0, तो ये हो जाएगा 8, मतलब ये हो जाएगा बेटा 3/4।
अब ध्यान दीजिए, अगर आप यहाँ से मेजर करें वैल्यू tan फाइव की, तो tan फाइव की वैल्यू क्या मिली है बेटा आपको, देखो three by four, three by four मतलब जीरो पॉइंट सेवन फाइव। अब अगर इसको आप लॉग टेबल में देखें तो you will get this value as thirty seven degree. कितना मिलेगा, थर्टी सेवन डिग्री। और शायद से अगर आपको याद होगा तो जब हमने मैथमेटिकल टूल्स का वीडियो लिया था तब हमने उसमें एक ट्रायंगल बनाया था बेटा, राइट एंगल ट्रायंगल, है ना। कुछ लोगों को शायद रिकॉल हो रहा होगा, ये साइड ली था, ये साइड लिया था थ्री, ये लिया था फोर और ये लिया था फाइव, और कहा था आपको कि अगर ऐसा ट्रायंगल रहा तो ये एंगल रहेगा बेटा थर्टी सेवन, ये एंगल रहेगा बेटा फिफ्टी थ्री और ये एंगल रहेगा नाइन्टी। तो साइन थर्टी सेवन होता है बेटा three by four, cos thirty seven होता है बेटा, सॉरी साइन थर्टी सेवन होता है बेटा three by five, opposite upon hypotenuse, cos thirty seven होता है बेटा four by five, sine fifty three होता है बेटा four by five, cos fifty three होता है बेटा adjacent upon hypotenuse that is three by five. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रायंगल है, बहुत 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 मतलब बहुत इंपॉर्टेंट ट्रायंगल है, तो आप ये याद रखें हमेशा, ये वहीं से आया है। सो टेन, टेन थर्टी सेवन क्या होगा, देखो tan thirty seven opposite three upon hypotenuse कितना, अब अपॉन एडजेसेंट कितना चार, तो थ्री बाय फोर, सिंपल। अब ये तो बहुत सिंपल हो गया एग्जांपल। अगर हमने कुछ अलग एंगल दे दिया होता यहाँ पे, है ना, ये 90 डिग्री ना देते हुए क्या दे दिया होता बेटा 30 डिग्री, तो देखो सीन कैसे चेंज होता है, एक बार फास्ट में कर लेते। कितना दिया बेटा अभी 60 डिग्री, तो अब देखो 90 के लिए रिजल्टेंट कितना है आपका 10, तो 60 के लिए देखो कितना आएगा, ये ऐसा आएगा, और 60 के लिए ऐसा बनाना पड़ेगा, 90 है ना, 90 थोड़ी है 60 है, तो ये एंगल हो जाएगा बेटा 60, तो रिजल्टेंट बनेगा आपका ये वाला भी, तो 10 से थोड़ा ज़्यादा बनेगा। क्या चेंजेस आएंगे बेटा इसके अंदर, देखो यहाँ पे हम लिखेंगे टू इंटू, है ना, यही के यही चेंज कर लेते, two into eight into six into cos sixty कितना होगा बेटा वन बाई टू, टू से टू कैंसिल, तो ये कितना हंड्रेड प्लस कितना ये फोर्टी एट, तो यहाँ पे लिखते हैं अपन हंड्रेड नहीं वन फोर्टी एट लिखते, क्या लिखते वन फोर्टी एट, जो आ जाता आपका ट्वेल्व पॉइंट कुछ तो भी ट्वेल्व पॉइंट टू ले लेते, ट्वेल्व पॉइंट टू यूनिट्स, क्योंकि वन फोर्टी फोर मतलब ट्वेल्व, ट्वेल्व पॉइंट टू यूनिट्स। तो अभी ये जो एंगल बन रहा है फाइव, ये भी अलग आता है बेटा, कैसा देखो बी सिक्स, साइन कितना है बेटा सिक्सटी, साइन कितना है sixty upon A plus B, cos कितना है बेटा सिक्सटी, कॉस कितना है सिक्सटी। तो देखो क्या हो जाएगा, बस कुछ नहीं, एंगल चेंज हो गया, सब चेंज हो गया, एंगल चेंज हो गया, वेक्टर तो वही है लेकिन एंगल चेंज हो गया, सब चेंज हो गया भाई साहब, एंगल एंगल है ना। तो ये हो जाएगा sine sixty root three by two, तो यहाँ पे लिखेंगे six into root three by two whole upon क्या लिखेंगे बेटा eight plus six into what is cos sixty बेटा वन बाई टू, तो ये हो जाएगा टू वन ज़ार टू थ्री ज़ार, तो यहाँ पे लिखेंगे three root three upon two one ज़ार टू थ्री ज़ार एट प्लस थ्री एलेवन। तो अब जो कुछ वैल्यू आएगा इसका है ना tan phi, tan phi is equals to root three की value one point seven three two into three, तो ये हो जाएगा वन फाइव पॉइंट टू के आसपास अपॉन इलेवन, है ना। तो ये जो कुछ वैल्यू आएंगे अभी इसका कुछ तो आंसर आएगा बेटा एक्स, तो फाइव क्या हो जाएगा आपका tan inverse of x, tan inverse of x. और आप ये किस में से देखोगे बेटा लॉग टेबल से, किस में से देखोगे लॉग टेबल से। आई होप आपको लॉग टेबल दिखते आता है। बस खत्म, ये हो जाएगा फाइव, दैट्स इट।
है ना। अब अगर आपको ये फाइव मिल गया, फाइव मिल गया, ठीक है, तो ये फाइव किसके साथ एंगल है बेटा, रिजल्टेंट का ए वेक्टर के साथ। This is your A vector का magnitude, है ना, मतलब ए वेक्टर ही बोल सकते हैं इसको, ये बी वेक्टर, ये हो जाएगा आपका रिजल्टेंट। यहाँ पे ये नहीं लिखा तभी भी चलेगा, फिर दिशा भी बता रहा है और magnitude भी बता रहा है, तो लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो दूसरे वेक्टर के साथ एंगल क्या हो जाएगा आपका, sixty minus five, sixty minus five, मतलब मान लो अगर ये एंगल आपका है थर्टी फोर, तो ये एंगल हो जाएगा दूसरे वेक्टर के साथ, दूसरे वेक्टर के साथ रिजल्टेंट का मतलब ये एंगल हो जाएगा जो ये आएगा वो, है ना, खत्म। ये कैसे बोल रहा हूँ मैं, पता है, देखो ये पूरा वन एटी हो जाएगा, ये पूरा वन एटी है तो ये कितना हो जाएगा बेटा वन ट्वेंटी, है ना। अगर ये वन एटी है तो ये हो जाएगा वन ट्वेंटी। अब बाकी दो एंगल्स की सम क्या होती है बेटा, सभी ट्रायंगल के तीनों एंगल्स की सम क्या होती है, वन एटी। तो अगर वन एटी होगा उसमें से वन ट्वेंटी चला गया तो बचा क्या सिक्सटी। तो अगर ये फाइव होगा तो ये क्या हो जाएगा आपका sixty minus five, sixty minus five, खत्म। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि अगर रिजल्टेंट का ए के साथ फाइव है तो रिजल्टेंट का बी के साथ होगा सिक्सटी माइनस फाइव, है ना। एक के साथ अगर एंगल अगर फाइव होगा तो दूसरे के साथ होगा बेटा थीटा माइनस फाइव। आप ऐसा भी ध्यान में रख सकते हो। आई होप मैं ट्रायंगल लॉ आपको समझाने में एनालिटिकल मेथड से यहाँ पे थोड़ा सक्षम रहा हूँ। काफ़ी लेंदी सा वीडियो था लेकिन ज़रूरत थी इसकी, सॉरी फॉर दैट, ठीक है। अगले इसमें हम देखेंगे इसी का भाई, that is parallelogram law of vector addition and consecutively फिर हम उसके ऊपर आगे के लॉज ऑफ Vector Addition भी देखते जाएंगे। कुछ न्यूमेरिकल्स भी हम यहाँ पे इसके ऊपर लेंगे ताकि आपको और थोड़ा अच्छे से इन डेप्थ नॉलेज इसका यहाँ पे मिल जाए। तब तक आप पढ़ते रहिए और लाइफ में आगे बढ़ते रहिए। बाय।